गाइस, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा अगर आपने फ़ोन पे से किसी को भी पैसा ट्रांसफ़र किया, या तो अपने मोबाइल नंबर से किया, या तो अपने स्कैन पे से किसी को भी पैसा ट्रांसफ़र किया, लेकिन वो जो पैसा है वो रिसीवर को रिसीव नहीं हुआ, यानी कि आपने जिसको भी सेंड किया उसको भी रिसीव नहीं हुआ और आपके बैंक अकाउंट से भी आपका जो पैसा है वो कट गया है। तो इस स्थिति में आपको क्या करना चाहिए, वो जो पैसा है वो आपको वापस कैसे अपने बैंक अकाउंट में मिल जाएगा, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको पूरी स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ, क्योंकि मेरे साथ भी ऐसा हुआ है और ये जो पैसा है ये मेरे बैंक अकाउंट से भी कट गया है लेकिन उसको भी नहीं मिल रहा है और वो जो पैसा है वो पेंडिंग में रह गया है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको सारी प्रोसेस दिखाऊंगा कि कैसे आपको वो जो पैसा है वो वापस मिलेगा। तो अगर आपको भी जानना है तो ये वीडियो स्किप किए बिना तक देखना है। तो चले वीडियो शुरू करते हैं। तो उसके लिए आपको सबसे पहले तो फ़ोन पे जो ऐप्स है उसको ओपन करना होगा और जैसे ओपन करेंगे तो उसके बाद आपको यहाँ पर एक स्टोरी का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। आपको यहाँ पर क्लिक करना है और जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर प्रोसेसिंग दिखा रहा है, यानी कि मैंने जिसको भी पैसा ट्रांसफ़र किया था उसके अकाउंट में भी नहीं गया, लेकिन मेरे जो अकाउंट है वहाँ से ये पैसा कट गया है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, ये जो पैसा है आपके अकाउंट में वापस लाने के लिए सबसे पहले तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, सबसे नीचे आप यहाँ पर देख सकते हैं कॉन्टैक्ट फ़ोनपे सपोर्ट, तो आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना होगा। तो मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले तो आपको यहाँ पर लैंग्वेज सेलेक्ट करना है, यानी कि आप फ़ोन पे कस्टमर केयर के साथ कौन से लैंग्वेज से बात करना चाहते हैं वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ पर हिंदी सेलेक्ट कर देता हूँ, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और उसके बाद आप यहाँ पर मैसेज करके आपका जो प्रॉब्लम है वो यहाँ से पूछ सकते हैं। और उन्होंने यहाँ पर बताया, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, कृपया इस बात का भरोसा रखें कि हम आपके बैंक के साथ मिलकर इसे हल करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर दो दिन यानी कि अड़तालीस घंटा अड़तालीस घंटा का टाइम यहाँ पर मांगा है, ताकि आपका जो प्रॉब्लम है वो उन लोग उसी टाइम के अंदर सॉल्व कर देंगे। तो यहाँ पर इस तरह से बताया है। अगर आपको और भी जानकारी चाहिए तो आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं और यहाँ पर क्लिक करने के साथ ही आपको जो भी जानकारी चाहिए वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। यानी कि ये जो मैसेज है ये ऑटो जनरेट मैसेज है, आपको जो भी प्रॉब्लम है यानी कि आपको जो भी जानकारी चाहिए वो लगभग सभी आपका जो सवाल का जवाब है आपको यहाँ पर मिल जाएगा। कुछ इस तरह से आपको उन लोगों के साथ बात करने का सुविधा मिल जाएगा। लेकिन हमारा जो पैसा काटा है वो हमको वापस मिलेगा कि नहीं हमारे बैंक अकाउंट पर, तो देखिए आपको यहाँ पर अच्छे से समझना होगा। जब भी हम फ़ोनपे से पैसा ट्रांसफ़र करते हैं तो ये डायरेक्ट बैंक टू बैंक पैसा ट्रांसफ़र होता है। जस्ट जो फ़ोनपे है वो फ़ोनपे के माध्यम से ट्रांसफ़र होता है, लेकिन ये जो पैसा है ये फ़ोनपे में नहीं रहता है, ये बैंक का मैटर आ जाता है। तो इसका मतलब यह है कि हमारा जो पैसा काटा है वो जो पैसा है वो या तो आपने जिसको भी सेंड किया है उसके अकाउंट में चला गया है लेकिन वहाँ पर रिसीव नहीं हुआ है, या तो हमारा बैंक अकाउंट में ही है, हमारा बैंक अकाउंट से वो कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से सेंड नहीं हो पा रहा है। और इसीलिए फ़ोन पे यहाँ पर बताता है कि हमारा जो प्रॉब्लम है वो बैंक के साथ बात करके सुलझा देंगे। और अगर सामने वाला बंदा का जो बैंक है उसने अगर एक्सेप्ट नहीं कर पाया तो हमारा जो पैसा है वो हमारा खुद का बैंक अकाउंट में आ जाएगा, लेकिन सामने वाला का बंदा का जो बैंक है उसने एक्सेप्ट कर दिया तो हमारा जो पैसा है वो उसको चला जाएगा। तो आपको यहाँ पर बहुत टेंशन लेने का ज़रूरत नहीं है, आपका जो पैसा है वो सुरक्षित है। लेकिन हो सकता है वो जो पैसा है वो सामने वाला बंदा के बैंक में भी अगर उसने एक्सेप्ट कर दिया तो उसके अकाउंट में भी चला जा सकता है। तो इसलिए आपको क्या करना है, आपने जिसको भी सेंड किया है पैसा तो उसका कॉन्टैक्ट नंबर भी आपको लेके आना है। मैंने भी ऐसे ही किया था। और अगर आपका पैसा सामने वाला बंदा के अकाउंट में चला जाता है तो आपको एक नोटिफिकेशन भी आ जाएगा, तो आपको पता चल जाएगा कि आपका पैसा उसके अकाउंट में ट्रांसफर हो गया। तो उस टाइम उसको कॉल करके आपका जो पैसा है उसको भेजने के लिए फिर से बोलना होगा। तो इस तरह से आप ये जो प्रॉब्लम है इसको सॉल्व कर सकते हैं। इसके अलावा दूसरा कोई भी प्रोसेस नहीं है, आप इसको कैंसिल भी नहीं कर सकते हैं। तो दूसरा वीडियो देख के आप टाइम बर्बाद मत कीजिएगा। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हुआ। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट और शेयर कीजिए और इसी तरह का हेल्पफुल वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.